नमस्ते, आप सभी का स्वागत है Trending Economics में। आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं बहु कर प्रणाली क्या होता है, जिसे इंग्लिश में Multiple Tax System कहते हैं। पिछली वीडियो में हमने देखा था एकल कर प्रणाली क्या होता है, जिसे इंग्लिश में सिंगल टैक्स सिस्टम कहते हैं। उस केस में क्या होता है, पूरे राष्ट्र या पूरे देश में केवल एक ही टैक्स, एक ही कर लगाया जाता है। और बहु कर प्रणाली इस शब्द से ही मतलब निकल रहा है कि इसमें कई सारे टैक्स लगाए जाते हैं एक देश या एक राष्ट्र में। अब हम समझने का प्रयास करते हैं। देखिए, जब किसी देश में अनेक कर लगाकर देश के सार्वजनिक व्ययों को चलाने के लिए आय यानी इनकम एकत्रित की जाती है, तो ऐसी प्रणाली को बहु कर प्रणाली यानी Multiple Tax System कहते हैं। जैसे भारत की केस में ले लीजिए, भारत में बहुत ही आप कह सकते हैं टैक्स लगते हैं, जैसे कि जीएसटी भी लगता है, इनकम टैक्स भी लगता है, ठीक है, उत्पाद एक्साइज ड्यूटी लगती है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट पर ड्यूटीज लगती हैं, ठीक है। तो ये सब जो है ये बहु कर प्रणाली का ही एग्जाम्पल है भारत में। अब क्या अगला पॉइंट देखिए, अर्थात बहु कर प्रणाली में किसी देश की कर व्यवस्था में कई कर लगाए जाते हैं, मल्टीपल टैक्सेस लगाए जाते हैं। एक पॉइंट ये बहुत ध्यान देने वाला है, आज विश्व के लगभग सभी देशों में बहु कर प्रणाली ही प्रचलित है, भारत में भी यही प्रचलित है। मुझे नहीं लगता कोई भी ऐसा देश होगा जहां पर एक ही कर लगाया जाता हो, दो तीन चार तो जरूर लगाए जाते हैं। इस प्रणाली में आयकर, मृत्यु कर, उत्पादन कर, जीएसटी आदि अनेक प्रकार के कर लगाए जाते हैं। तो बहु कर प्रणाली में जब अनेक प्रकार के कर लगाए जाते हैं तो पाँच छः दस तो जरूर होंगे, उनमें से भारत में ये सारे लगाए जाते हैं। लेकिन यदि किसी देश में एक सीमा से अधिक कर लगाए जाएं तो वह कर प्रणाली दोषयुक्त हो जाती है। इसका मतलब यह है, मान लीजिए आपको बहु कर प्रणाली अपने देश में लगाना है और आप कर क्या रहे हैं, दो तीन चार कर लगाने के बजाय आप पचास कर लगा रहे हैं, साठ सौ कर लगा दे रहे हैं, तो उस केस में क्या होगा, बहुत दिक्कत आपको झेलनी पड़ेगी, उसको हैंडल करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। तो एक लिमिट में ही होना चाहिए, बहु कर प्रणाली भी एक लिमिट में होना चाहिए। बहु कर प्रणाली के कुछ गुण हैं, जैसे कर से बच पाना मुश्किल होता है। हाँ, तो ये सही बात है, मान लीजिए एक कर है तो एक कर से जो बच गया तो वो बच गया, निकल गया, ठीक है। लेकिन जो बहु कर प्रणाली सिस्टम होता है उसमें अगर एक कर से आप बच गए तो दूसरा देने पड़ेगा, दूसरे बच गए तो तीसरे देने पड़ेगा, ऐसे ये गुण है इसका। अधिक आय प्राप्ति, तो सरकार को इससे काफ़ी ज़्यादा आय प्राप्ति होती है, बहुत ज़्यादा प्राप्त होती है। आप जानते हैं इनकम टैक्स जीएसटी से ना जाने कितना लाखों करोड़ रुपए भारत सरकार के खाते में जाता है। एक कर दूसरे कर के दोष को दूर कर देता है। वही बात है, मान लीजिए कई सारे टैक्स लग रहे हैं, ठीक है, कई सारे कर लग रहे हैं, एक कर में अगर दोष उत्पन्न हो गया तो सरकार मान लीजिए जल्दी से संशोधन नहीं कर पा रही है, तो क्या करेगी, दूसरे कर में वो जो दूसरा कर है उसमें वो चीज़ गुण है जो पहले वाले में दोष था तो उसको दूर कर देता है, तो ये इसमें फायदा रहता है। अगला है बहु कर प्रणाली के दोष। तो कुछ दोष भी हैं, ऐसा ही नहीं सारे सारे फायदे हैं, लेकिन इसमें उतने दोष नहीं जितने एकल सिस्टम में होते हैं, ठीक है, सिंगल टैक्स सिस्टम में होते हैं।
देखिए बहु कर प्रणाली के दोष क्या हैं, अधिक कर हो जाने पर परेशानी, तो वही बात आ गई। अगर मान लीजिए एक लिमिट से ज़्यादा आप टैक्स ही टैक्स पचास साठ नंबर ऑफ टैक्सेस लगा रहे हैं तो आपको बहुत परेशानी का सामना करना पड़ेगा। खर्चीली प्रणाली तो है, मान लीजिए एक ही टैक्स लगता तो इतना ज़्यादा नहीं होता, लेकिन बहुत सारे जब टैक्स लग रहे हैं तो स्पेशलिस्ट चाहिए हर जगह हर क्षेत्र में, तो ये खर्चीली प्रणाली हो जाती है। आप कलेक्शन करने में भी आपको काफ़ी जद्दोजहद करनी पड़ती है। आगे देखते हैं, कर के विशेषज्ञों की ज़रूरत होती है, तो यही दोष है। आप ज़रूरत होती है, अच्छी बात है, आप कहेंगे नौकरी ऐसे तो अगर मान लीजिए कर के विद्वान बढ़ेंगे तो इससे क्या होगा, जो जॉब बढ़ेंगी, ये सही बात है, लेकिन कर के विशेषज्ञ बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, जिससे होता क्या है, हमें बहुत सारे स्टाफ रखना पड़ता है उसको कलेक्शन करने के लिए, उसको मैनेज करने के लिए, क्योंकि जीएसटी ही इतना बड़ा है, उसको याद करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। इनकम टैक्स ही इतना ज़्यादा होता है कि उसको संभाल पाना बड़ा मुश्किल होता है, ठीक है। इसके अलावा और भी न जाने कितने लॉज होते हैं, ना जितनी कितनी वेबसाइट होती हैं, बहुत सारे इसमें काम होते हैं, तो इसलिए ये थोड़ा सा आप कह सकते हैं छोटा सा दोष है, लेकिन फिर भी अगर हमसे कोई पूछेगा कौन सा अपनाना चाहिए तो बहु कर प्रणाली ही ठीक है, एक लिमिट तक ही ठीक है, ठीक है। ज़्यादा अगर नंबर ऑफ टैक्सेस लगा देंगे तो दिक्कत हो जाएगी, और मैं ही क्या, पूरा देश इसी को अपना रहा है, ठीक है। तो आई होप आपको ये चीज़ समझ में आया होगा बहु कर प्रणाली क्या होता है, Multiple Tax System क्या है।